तो हेलो दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो में प्रश्नावली सेवन के ए का part_3 बताऊंगा। part_3 में मैं आपको क्वेश्चन नंबर 11 से बताऊंगा, ठीक है दोस्तों, क्योंकि पार्ट 2 में हमने आपको क्वेश्चन नंबर 10 तक बता दिया है। तो बने रहिए दोस्तों मेरे साथ। यदि आप कॉपी पेन लेके नहीं बैठे तो प्लीज़ कॉपी पेन लेके बैठ जाइए, ठीक है दोस्तों, क्योंकि यह वीडियो आपके लिए बहुत खास होने वाला है। तो चलिए मैं क्वेश्चन नंबर 11 को पढ़ता हूँ। इसमें क्या बोला है, इसमें बोला है सिद्ध कीजिए कि बिंदु माइनस दो कामा पाँच, तीन कामा माइनस चार तथा सात कामा दस एक समद्विबाहु समकोण त्रिभुज के शीर्ष हैं। आपको दोस्तों इसमें तीन बिंदु दिए गए हैं। आपको बोला है कि आपको ये सिद्ध करना, जो बिंदु दिए गए इनके माध्यम से आपको सिद्ध करना है कि यह क्या समद्विबाहु त्रिभुज के शीर्ष हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए करना क्या है, सबसे पहले हम हमारा काम होगा हल लिखेंगे। हल लिखने के बाद जो बिंदु दिए हैं उसको लिख लीजिए, ठीक है दोस्तों। तो चलिए मैं इसके बिंदुओं को भी लिख लेता हूं। तो इसके जो बिंदु दिए गए हैं, चलिए ध्यान दीजिए, यहाँ पे लिख दीजिए क्या बिंदु। बिंदु क्या क्या दिया है, बिंदु जो दिया गया पहला दिया है माइनस दो कामा पाँच, फिर उसके बाद दिया है तीन कामा माइनस चार, उसके बाद दिया है तथा सात कामा दस। ये आपके बिंदु दिए गए हैं। इन बिंदुओं को लेकर आपको दूरी निकालनी है। दूरी निकालने के बाद आपको यह सिद्ध करना है कि यह समद्विबाहु त्रिभुज के शीर्ष हैं या नहीं। समद्विबाहु त्रिभुज के शीर्ष तभी होंगे जब इसकी दो क्या जो दूरियां आएंगी, दो बिंदुओं के बीच की दूरियां दो ठो बराबर होंगी, तीसरा अलग होगा, तो समझ लीजिए समद्विबाहु त्रिभुज के शीर्ष हैं। यदि दो तीनों आपस में बराबर नहीं आएंगी तो समझ लीजिए समद्विबाहु त्रिभुज नहीं है, ठीक है। इसमें कम से कम दो बराबर आना चाहिए, क्योंकि नाम से ही पता चल रहा है कि समद्विबाहु त्रिभुज के शीर्ष है। समद्विबाहु मतलब ये आपको इसे प्रूव करना है। यदि दो भुजाएं इसकी बराबर आ गई, यानी कहने का मतलब दो बिंदुओं के बीच की दूरियां जब इसकी बराबर आ जाएंगी, नहीं समझ में आ रहा है, चलिए देखिए कैसे करना है। सबसे पहले वो एक समद्विबाहु त्रिभुज बना लीजिए समझने के तौर पर, ठीक है। मान लीजिए आपका ये क्या है, एक समद्विबाहु त्रिभुज है, ठीक है। ये हमने बना दिया समद्विबाहु त्रिभुज का आकार, सपोज that, ठीक है। अब इसके बिंदुओं को मैं लिख देता हूं यहाँ पे। ये मान लीजिए आपका ए हो जाएगा, ये बी हो जाएगा और सी। अब बिंदु पहला जो दिया है वो दिया है माइनस दो कामा पाँच, दूसरा जो दिया है तीन कामा माइनस चार और चौथा तीसरा दिया दोस्तों सात कामा दस, ठीक है। तीनों बिंदुओं को हमने लिख दिया। अब क्या करना है, इनके बीच की दूरियों को निकाल लीजिए, ठीक है। निकालेंगे तो जो दो दूरियां बराबर मिलेंगी आपको दो ठो, वो समझ लीजिए आपका क्या हो जाएगा, समद्विबाहु त्रिभुज हो जाएगा, ठीक है, समद्विबाहु त्रिभुज के शीर्ष निकल आएगा। करना क्या है, सबसे पहले, सबसे पहला काम होगा कि आप ए बी के बीच की दूरी निकाल लीजिए। चलिए मैं निकाल लेता हूं यहाँ ए बी के बीच की दूरी। तो ए बी का निकालने के लिए क्या करना होगा, ध्यान दीजिए, फार्मूला आपका होता है X two minus X one का होल स्क्वायर, ठीक है, X two minus X one का whole square plus Y two minus Y one का होल स्क्वायर, ये आपका फार्मूला है। तो मैं डायरेक्टली इस फार्मूले में इसको रखता हूं। जब मैं इसको लूंगा तो ये क्या हो जाएगा, एक्स वन हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा वाई वन, और ये आपका हो जाएगा एक्स टू, ये हो जाएगा आपका वाई टू, ठीक है। तो फार्मूले में क्या होता है, X two minus X one का होल स्क्वायर। तो एक्स टू, एक्स टू आपका कितना है यहाँ पे थ्री, तो थ्री लिखिए माइनस एक्स वन का होल स्क्वायर। तो एक्स वन जो है पहले से ही माइनस में है, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, और टू का क्या हो जाएगा होल स्क्वायर, ठीक है, प्लस। अब क्या करेंगे, y two minus Y one का होल स्क्वायर। तो वाई टू, वाई टू कितना दिख रहा है माइनस फोर, तो यहां पर रखेंगे क्या माइनस फोर, फिर minus y one, y one कितना है फाइव, तो यहां पर रख दीजिए फाइव का होल स्क्वायर। अब आपको क्या करना है, ध्यान दीजिए। चलिए अब आगे आपको करना क्या है, तीन और दो जोड़ दिए, तीन दो कितना हो जाएगा पांच, तो पांच का यहां पर हो जाएगा होल स्क्वायर प्लस पांच चार नौ हो जाएगा, क्योंकि दोनों माइनस में है तो ये जुड़ जाएगा, तो कितना हो जाएगा पांच चार नौ का होल स्क्वायर। इसको अब कर क्या करना है, ए बी निकालना है, ए बी के बीच की दूरी। तो ध्यान दीजिए दोस्तों, पांच का वर्ग करेंगे तो कितना आ जाएगा पच्चीस प्लस नौ का वर्ग करेंगे तो नौ नौ इक्यासी, वर्ग में माइनस हट जाता है, ये आपको पता है, ठीक है। अब क्या करना है, इसको जोड़ दीजिए। चलिए मैं जोड़ता हूं, जब इक्यासी और पच्चीस जोड़ूंगा तो कितना आ जाएगा पाँच एक छः, हासिल एक भी नहीं, और आठ दो कितना दस, तो यहाँ पे निकलेगा कितना एक सौ छः। क्या दूरी हमेशा मात्रक लिखिए या तो इकाई लिख दीजिए। चलिए हम यहाँ पे लिख देते हैं मात्रक। अब ये आपका निकल गया ए बी के बीच की दूरी। अब आपको क्या करना होगा, बी सी निकालना होगा, ठीक है। तो चलिए यहां से मैं निकाल लेता हूं बी सी। तो बी सी निकालने के लिए क्या करना होगा, सेम प्रोसेस। अब सी क्या हो जाएगा एक्स टू वाई टू, और ये क्या हो जाएगा एक्स वन वाई वन हो जाएगा, ठीक है। चलिए ध्यान दीजिए दोस्तों, लिखेंगे क्या एक्स टू, तो एक्स टू कितना आपका seven minus X one, X one कितना है थ्री, तो इसका कर दीजिए होल स्क्वायर, ठीक है, फार्मूले से। अब क्या करेंगे वाई टू, तो वाई टू कितना है ten minus Y one, Y one कितना है माइनस फोर, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, यहाँ पे फोर का क्या कर देंगे होल स्क्वायर, ठीक है। अब ध्यान दीजिए, अब क्या करेंगे दोस्तों, अब आपको करना क्या है, इसको जोड़ देना है। सात में से तीन यहाँ पे घट रहा है तो बचेगा कितना चार, तो चार का क्या हो जाएगा होल स्क्वायर प्लस दस चार चौदह, तो चौदह का क्या कर देंगे होल स्क्वायर। अब क्या करना होगा, बीसी निकाल रहे हैं, तो बीसी बराबर चार का वर्ग करेंगे चार चौके सोलह प्लस चौदह का वर्ग करेंगे चौदह चौदह हम में एक सौ कितना होता है छियानवे, चौदह का वर्ग कितना होता है एक सौ छियानवे, ठीक है। ये नहीं आता वर्ग निकालना तो इसका गुणा हमेशा कर लिया करिए, उसका उतनी बार गुणा करेंगे तो वर्ग आपको मिल जाएगा। अब छः छः बारह हासिल एक और नौ एक दस एक ग्यारह हासिल एक, एक एक कितना हो जाएगा दो, तो दो सौ बारह क्या निकल जाएगा, मात्रक निकल जाएगा। किसके बीच की दूरी निकल रहा है, ये बीसी निकल गया। अब आप क्या करिए, सीए निकाल लीजिए, ठीक है। तो चलिए अब यहां से मैं निकाल रहा था सीए के बीच की दूरी, तो सीए निकालने के लिए क्या करना होगा, अब ये ए सी ए तो ये हो जाएगा एक्स टू वाई टू और ये हो जाएगा एक्स वन वाई वन हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। चलिए अब रखेंगे क्या पे एक्स टू, तो माइनस में है तो माइनस रख दिए एक्स टू का मान, फिर माइनस क्या होता है एक्स वन, तो एक्स वन का मान कितना दिया सेवन, तो यहाँ पे कर देंगे होल स्क्वायर, ठीक है। अब लिखेंगे यहाँ पे प्लस, अब लिखिए वाई टू, तो वाई टू, वाई टू कितना है यहाँ पे five minus Y one, Y one का मान है यहाँ पे टेन, तो इसका कर दीजिए होल स्क्वायर। अब बराबर में क्या करना होगा, ध्यान दीजिए, सात और दो जुड़ जाएगा क्योंकि दोनों माइनस में है, तो सात दो नौ हो जाएगा, तो माइनस नौ का क्या करेंगे स्क्वायर प्लस, अब यहाँ पाँच यहाँ दस, माइनस दस तो घटाएंगे तो कितना बचेगा माइनस पाँच, तो यहाँ पे माइनस पाँच का क्या कर दीजिए वर्ग। चलिए अब क्या करना होगा, ध्यान दीजिए, नौ का वर्ग करेंगे नौ नौ कितना निकलेगा इक्यासी, माइनस हट जाएगा वर्ग में, और पाँच का वर्ग करेंगे पाँच पच्चीस पच्चीस और वर्ग में माइनस माइनस हट जाएगा। अब इसको भी जोड़ लीजिए, सी ए का भी दूरी निकल जाएगा आपका, तो इक्यासी और पच्चीस जोड़ेंगे तो एक सौ छः ही आएगा, क्योंकि हमने अभी इसके शुरू में जोड़ा था इक्यासी पच्चीस, तो कितना आ गया एक सौ छः, क्या मात्रक। और हमने बताया, ये बोला है सिद्ध कीजिए कि जो ये दिए गए हैं बिंदु ये समद्विबाहु त्रिभुज के शीर्ष हैं या नहीं। तो शीर्ष या हमने क्या बताया कि जब इसकी दो भुजा बराबर निकलेगी तो समद्विबाहु त्रिभुज के शीर्ष हैं, नहीं निकलेगी तो नहीं है, लेकिन प्रूव करना था निकलेगा क्यों नहीं। तो ध्यान दीजिए दोस्तों, ए बी जो निकला है वह सी ए के क्या निकला है बराबर, तो अतः हम लिख सकते हैं यहाँ पे जो ए बी निकली है दूरी वो क्या है सी ए के बराबर है, लेकिन ये दोनों किसके बराबर नहीं है बी सी के, तो not equal to कर देंगे क्या बी सी। समझ आया दोस्तों, यही इसमें आपको प्रूव्ड करना था, ज्यादा कुछ नहीं करना था। तो यहाँ पे आपको क्या करना होगा, लिख देना होगा प्रूव्ड। समझ में आया दोस्तों। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में क्या बोला है इसको मैं पढ़ता हूं। इसमें बोला है निम्नलिखित बिंदुओं द्वारा बनने वाले चतुर्भुज का प्रकार यदि कोई है तो, यदि है तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, यदि कोई चतुर्भुज का प्रकार है तो बताइए तथा अपने उत्तर के लिए कारण भी दीजिए। अगर ये चतुर्भुज है तो क्यों है, ध्यान दीजिएगा दोस्तों। अगर आप इसमें जो क्वेश्चन दिया गया है, कुल तीन क्वेश्चन दिया गया है, तीनों में से यदि चतुर्भुज है तो कौन सा चतुर्भुज है और क्यों है, ठीक है, कारण देना है। तो चलिए मैं पह-, बारहवें का पहले को हल करता हूं, ठीक है दोस्तों। तो बारहवें का जो पहला है उसके पहले हम बिंदुओं को लिख लेते हैं। तो इसके बिंदु क्या क्या दिए हैं, तो जो बिंदु दिया गया है माइनस एक कामा माइनस दो, ठीक है, फिर उसके बाद एक कामा जीरो, उसके बाद दिया है माइनस एक कामा दो, फिर उसके बाद दिया है माइनस तीन कामा जीरो, ठीक है। ये क्या दिया गया है, बिंदु दिया गया है, और ये बताना है कि चतुर्भुज के प्रकार का है या नहीं, ये आपको इसमें बताना है, ठीक है दोस्तों। चलिए पहले चारों के बीच की दूरियां निकाल लेते हैं। और चतुर्भुज के प्रकार का है तो कौन सा चतु-, कौन सा चतुर्भुज है ये आपको बताना है। जैसे वर्ग हो गया, समांतर चतुर्भुज हो गया, आयत हो गया, ठीक है। तो किस चतुर्भुज के आकार का है ये इसमें आपको बताना है। तो करना क्या है, ये बिंदु हम, बिंदु हमने निकाल लिया। अब बिंदु जो निकला है इसको मान लीजिए क्या ए, इसको मान लीजिए आप बी, इसको मान लीजिए सी और इसको मान लीजिए क्या डी, क्योंकि हमें चारों बिंदु, चतुर्भुज में चार बिंदु होते हैं, ठीक है। तो चार बिंदु को हमने मान लिया ए बी सी डी। अब हम करेंगे क्या, पहले निकालेंगे ए बी के बीच की दूरी। तो ए बी के बीच की जब दूरी आपको निकालना होगा तो फार्मूला आपको पता है दूरी निकालने के लिए फार्मूला क्या होता है, X two minus X one का whole square plus Y two minus Y one का होल स्क्वायर। आप चाहें तो X one minus X two का होल स्क्वायर भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है, क्योंकि वर्ग में माइनस हट ही जाएगा। तो करना क्या है, सबसे पहले लिखेंगे एक्स टू, हम निकालने ए बी, तो जब एक्स टू करेंगे तो ये क्या हो जाएगा एक्स वन, ये हो जाएगा वाई वन, ये हो जाएगा एक्स टू, ये हो जाएगा क्या वाई टू। तो करना क्या है, सबसे पहले लिखेंगे एक्स टू, तो एक्स टू कितना है वन माइनस, फिर क्या होगा एक्स वन, माइनस में पहले से एक्स वन है तो माइनस माइनस प्लस यहाँ हो जाएगा वन, इसका क्या कर देंगे होल स्क्वायर प्लस। अब लिखेंगे वाई टू, तो वाई टू का मान zero minus Y one, Y one का मान है दो, तो दो माइनस में तो इसको प्लस हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस, इसका वर्ग है तो यहाँ पे वर्ग आप लगा दीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब क्या करना है, एक एक जोड़ेंगे तो दो हो जाएगा, दो का क्या कर देना होगा आपका स्क्वायर, और यहाँ पे जीरो दो जोड़ेंगे दो ही रहेगा, तो यहाँ भी, भी निकलेगा दो का क्या स्क्वायर। अब क्या करना होगा, आगे देखिए, दो का वर्ग चार, दो का वर्ग चार, और चार चार कितना हो जाएगा यहाँ पे आठ, देखिए चार चार कितना हो जाएगा आठ, दो का वर्ग चार, दो का वर्ग चार, चार चार आठ। तो आठ को अगर हम लिखना चाहें तो क्या लिखेंगे दोस्तों, दो गुणते दो गुणते दो, ठीक है, दो दूनी चार दूनी आठ। अब जो रूट में जिसका जोड़ा बनता है वह क्या होता है, बाहर हो जाता है। तो दो का जोड़ा बना दो हो जाएगा बाहर, और रूट में एक दो बचा है, दो को लिख लीजिए। तो दो करणी के अंदर दो आ जाएगा क्या, ए बी के बीच की दूरी, ठीक है दोस्तों, इतना मात्रक।
लिख लीजिए, ठीक है। इतना मात्रक निकल जाएगा ए बी के बीच की दूरी। अब निकाल लीजिए आप बी सी, चलिए मैं यहां से निकाल देता हूं क्या, बी सी के बीच की दूरी। तो बी सी निकालने के लिए क्या करेंगे, जो बी है इसको एक्स वन, इसको वाई वन मान लीजिए, और ये आपका हो जाएगा C x two y two, ठीक है। सेम फार्मूला, करना क्या होगा, x two minus x one का होल स्क्वायर। तो एक्स टू कितना है, माइनस वन, फिर माइनस एक्स वन, तो एक्स वन यहाँ पे क्या हो जाएगा अब वन, तो वन का क्या हो जाएगा यहाँ पे whole square plus y two, y two कितना है टू, फिर minus y one, y one का मान कितना हो जाएगा जीरो का होल स्क्वायर, क्योंकि अब हम बी को वाई वन एक्स वन लेंगे, ठीक है। अब क्या करना होगा, minus one minus one minus two हो जाएगा, इसका वर्ग हो जाएगा, प्लस टू में से जीरो घटाएंगे तो टू ही बचेगा, टू का वर्ग हो जाएगा। सेम प्रोसेस, सेम प्रोसेस बोले तो दो का वर्ग चार, दो का वर्ग चार, वर्ग में माइनस हट जाता है, बचे दो चार चार कितना हो जाएगा आठ, आठ का भी हमने निकाला कितना है दो करणी के अंदर दो, तो यहाँ पर डायरेक्ट लिख दीजिए दो करणी के अंदर दो क्या मात्रक। अब आगे बढ़ते हैं, आगे निकाल लीजिए अब क्या बी सी, अब सी डी निकाल लीजिए, तो यहाँ लिखिए सी डी के बीच की दूरी। तो सी डी जब निकालेंगे तो ये क्या हो जाएगा एक्स वन वाई वन, ये हो जाएगा एक्स टू वाई टू। समझ में आ रहा ना। अब चले ध्यान दीजिए, पहले जब बिंदु हम लेंगे सी तो सी को वन में लिखेंगे और दूसरा बिंदु डी तो डी को टू में लिखेंगे। समझ में आ रहा है ना। अब करना क्या है एक्स टू, तो एक्स टू का मान यहाँ पे हो जाएगा minus three minus x one, तो एक्स वन का मान कितना है माइनस वन, तो माइनस माइनस यहाँ पे क्या हो जाएगा प्लस वन का होल स्क्वायर प्लस, अब क्या लिखेंगे वाई टू, तो वाई टू का मान zero minus y one, y one का मान यहाँ पे हो जा रहा है टू, क्या कर देंगे इसका होल स्क्वायर। चलिए बने रहिए मेरे साथ, तीन में से एक घटे क्योंकि तीन माइनस में है एक प्लस में है, तो बचेगा कितना माइनस दो, तो क्या कर देंगे इसका होल स्क्वायर प्लस, अब क्या होगा दोस्तों माइनस दो में से जीरो घटेगा नहीं तो बचेगा वही बचेगा दोस्तों, घटाएंगे सेम वही बचेगा। अब इसका भी वर्ग करिए, माइनस दो का वर्ग चार, माइनस दो का वर्ग चार, चार चार आठ, आठ को हम जब तोड़ेंगे दोस्तों इसमें से गुणनखंड करेंगे तो बाहर निकलेगा दो करने के अंदर दो क्या मात्रक। इतना क्लियर हो गया। चलिए यह निकल गया सी डी के बीच की दूरी। अब हमें निकालना है क्या डी ए के बीच की दूरी। तो डी ए जब निकालेंगे तो अब क्या हो जाएगा दोस्तों, डी ए प्रथम बिंदु हो जाएगा, एक्स वन वाई वन हो जाएगा, और डी ये ए जो हो जाएगा ये क्या हो जाएगा द्वितीय बिंदु हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब हम निकाल रहे हैं डी ए, तो डी ए जो ए होगा द्वितीय बिंदु और डी जो होगा प्रथम बिंदु। तो चलिए दोस्तों द्वितीय क्या होता है एक्स टू, तो एक्स टू क्या हो जाएगा यहाँ पे माइनस वन फिर माइनस एक्स वन, तो एक्स वन आपका क्या यहाँ पे मिलेगा दोस्तों माइनस तीन, देख रहे हैं ना, तो माइनस तीन का यहाँ क्या हो जाएगा प्लस तीन और हो जाएगा वर्ग, ठीक है प्लस। अब लिखेंगे वाई टू, तो वाई टू कितना है zero minus y one minus minus plus y one का मान है टू का होल स्क्वायर बराबर। अब क्या करेंगे ध्यान दीजिए, तीन में से एक घटेगा बचेगा दो, तो दो का क्या हो जाएगा स्क्वायर प्लस दो में से जीरो घटाएंगे बचेगा दो, दो का क्या हो जाएगा स्क्वायर। अब यहां ध्यान दीजिए दोस्तों, दो का वर्ग चार, दो का वर्ग चार, चार चार कितना हो जाएगा आठ, आठ को हम क्या लिख सकते हैं दो करने के अंदर दो, क्या मात्रक। समझ में आया दोस्तों। चलिए अब हमने चारों दूरियां निकाल लिया, ए बी के बीच की, बी सी के बीच की, सी डी और डी ए, सभी हमने दूरियां निकाल लिया। यदि इसकी चारों दूरियां बराबर आएंगी तो ये वर्ग हो जाएगा, यदि इस और दो दूरियां बराबर आएंगी तो अगर आप निकाल, अब देखिए इसमें आपको विकर्ण नहीं निकालना है। विकर्ण मैं इसलिए नहीं निकालूंगा क्योंकि जब चारों बराबर आ जाए तो सिर्फ वर्ग ही बनेगा और कुछ नहीं। आपको विकर्ण तब निकालना है, ध्यान दीजिए दोस्तों, जब दो दूरियां बराबर आएंगी और दो दूरियां बराबर नहीं आएंगी, दो दो दूरियां आपस में बराबर रहेंगी। जब दो दो दूरियां आपस में बराबर रहेंगी तो क्या होता है दोस्तों, आपका आयत भी बन सकता है और समांतर चतुर्भुज भी बन सकता है। ठीक है, विकर्ण से कंफर्म करेंगे। ठीक है, कैसे आगे भी सवाल हम बताएंगे, बने रहिए मेरे साथ। यहां देखिए सब सभी बराबर आ रहे हैं दूरियां, ए बी बी सी के बराबर आ रहा है और सी डी के बराबर आ रहा है और डी ए, ये सभी दूरियां जो निकली हैं आपस में सभी क्या हैं, बराबर हैं। तो सभी भुजा भुजाएं बराबर हैं, अतः हम यह क्या कर सकते हैं, अतः यह क्या होगा, एक वर्ग होता, अतः यह एक वर्ग है। क्या है, अतः यह एक वर्ग है। तो यह एक वर्ग है। आपसे क्या पूछा है कि कैसी बना रही है, कैसा चतुर्भुज बना रहा है, तो यह एक वर्ग बन रहा है। ठीक है, इससे क्या बन रहा है दोस्तों, वर्ग बन रहा है। क्यों बन रहा है, क्योंकि प्रकार बताना था, किस लिए बन रहा है, इसे विचार करना है, तो इसलिए बन रहा है क्योंकि दोस्तों इसकी सभी जो दूरियां निकली हैं वह क्या हैं, बराबर है। ठीक है दोस्तों, समझ में आया। चलिए अब हम इसका दूसरा देख लेते हैं, डाउट क्लियर हो जाएगा, जो भी डाउट रहेगा अभी दूसरे में आपका क्लियर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए बारहवें का हम दूसरा देख लेते हैं। अब देखिए दोस्तों बारहवें का दूसरा, बारहवें के दूसरे में सबसे पहले लिखिए आप हल, क्योंकि अब बिंदुओं को लिखना है, सेम क्वेश्चन वही रहेगा जैसा आपको पहले इसके पहले में किए बारहवें का। इसके बिंदुओं को आप लिख लीजिए। तो चलिए इसके बिंदुओं को मैं लिख लेता हूं। बिंदु क्या दिया गया है, माइनस तीन कामा पाँच, यहां लिख लीजिए माइनस तीन कामा पाँच। दूसरा जो दिया गया है तीन कामा एक, तीसरा जो दिया गया है जीरो कामा तीन, और जो चौथा दिया गया है माइनस एक कामा माइनस चार। ठीक है, अब ध्यान दीजिए दोस्तों, अब इसके अलग अलग बिंदु होंगे, ये ए हो जाएगा, ये बी मान लीजिए, इसको सी मान लीजिए, इसको क्या मान लीजिए, डी मान लीजिए। ठीक है, अब हम चलिए दूरियां निकाल लेते हैं। तो अब इन्हीं के बीच की दूरियां निकालना है। सबसे पहले किसके बीच की दूरी निकालेंगे हम, ए बी, ए बी के बीच की दूरी निकाल लेंगे। दूरी निकालने के लिए फार्मूला आपको पता है, फार्मूला हमने शुरू में लिखा दिया है और सभी क्वेश्चन में इसी फार्मूले का यूज हो रहा है, तो, तो आपके दिमाग में तो छप चुका होगा।
तो करना क्या होगा, ये ए बी, तो ए जो है पहला बिंदु है एक्स वन वाई वन हो जाएगा और बी जो है दूसरा बिंदु है एक्स टू क्या हो जाएगा, वाई टू हो जाएगा। कंफर्म। चलिए ध्यान दीजिए, अब करना क्या है, सबसे पहले एक्स टू फार्मूला होता है x two minus x one का होल स्क्वायर। तो एक्स टू आपका कितना है थ्री माइनस एक्स वन, तो एक्स वन कितना है माइनस थ्री, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस थ्री का क्या हो जाएगा होल स्क्वायर। समझ में आ रहा है दोस्तों? प्लस, अब फार्मूले में प्लस होता है, फिर उसके बाद क्या होता है y two minus y one का होल स्क्वायर, तो वाई टू आपका वन है minus y one, y one कितना है यहाँ पे फाइव का होल स्क्वायर कर देना है, क्योंकि ये फार्मूला है। ठीक है दोस्तों, अब क्या करोगे, अब आपको करना क्या है, जो घटेगा घटा दीजिए, जुड़ेगा जोड़ लीजिए। ठीक है, तो यहाँ देखिए तीन तीन छह हो जाएगा, छह का क्या कर देना है वर्ग कर देना है प्लस, अब माइनस पांच में से एक घटेगा तो बचेगा कितना माइनस चार, तो यहाँ लिख दीजिए माइनस चार का होल स्क्वायर। ठीक है, बराबर। अब छह का वर्ग करेंगे तो छह का वर्ग करेंगे आ जाएगा छत्तीस, और यहाँ पे चार का वर्ग करेंगे चार चौके कितना हो जाएगा सोलह, और छत्तीस सोलह को हम जोड़ेंगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा छः छः बारह हासिल एक तीन एक चार एक पाँच, बावन आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ रूट में कितना निकला बावन मात्रक, ये किसका निकला दूरी ए बी का निकला। अभी हम निकाल लेंगे किसका, बी सी का निकालेंगे। ठीक है दोस्तों, तो चलिए यहां से मैं निकाल लेता हूं क्या, बी सी के बीच की दूरी। तो बी सी निकालने के लिए फार्मूला सेम चेंज हो जाएगा बिंदु, तो बी अब हो जाएगा वन में और सी हो जाएगा टू के रूप में। ठीक है दोस्तों, अब ध्यान दीजिए, अब क्या करेंगे, अब आपको करना होगा x2, तो x2 कितना हो जाएगा zero minus x one, x one का मान कितना हो जाएगा थ्री, इसका whole square plus y two, y two कितना है three minus y one, y one का हो जाएगा वन का होल स्क्वायर। ठीक है, बराबर। अब क्या करेंगे ध्यान दीजिए, माइनस तीन में से जीरो घटाएंगे तो घटेगा बचेगा सिर्फ माइनस तीन का होल स्क्वायर प्लस तीन में से एक घटेगा तो बचेगा दो, तो यहाँ पे लिखेंगे दो का होल स्क्वायर। ठीक है, बराबर। अब क्या करना है ध्यान दीजिए, अब माइनस तीन का वर्ग करेंगे तीन तरीका हो जाएगा नौ, और दो का वर्ग करेंगे हो जाएगा चार, और नौ चार को जब जोड़ेंगे आप रूट में तो कितना आ जाएगा तेरह, तो रूट में तेरह मात्रक आ जा रहा है क्या, बी सी। अब आप निकाल लीजिए किसको दोस्तों, सी डी को। तो जब सी डी निकालेंगे, चलिए ध्यान दीजिए, सी डी, सी डी निकालेंगे तो सी पहला बिंदु हो जा रहा है यानी ये वन हो जाएगा, और डी दूसरा तो एक्स टू क्या हो जाएगा वाई टू। कंफर्म हो गया। अब ध्यान दीजिए, अब करना क्या है, एक्स टू, तो एक्स टू कितना दिख रहा है माइनस वन, तो यहां लिखेंगे माइनस वन फिर माइनस एक्स वन, तो एक्स वन कितना हो रहा है जीरो, इसका कर दीजिए आप होल वर्ग plus y two, y two कितना दिख रहा है माइनस फोर, फिर minus y one, y one कितना दिख रहा है माइनस थ्री ना, यहाँ पे देखिए वाई वन कितना हो जा रहा है माइनस थ्री, तो इसका कर दीजिए क्या होल स्क्वायर बराबर।
आगे हल करते हैं। अब क्या होगा, माइनस वन में से माइनस जीरो घटाएंगे तो बचेगा माइनस वन, तो माइनस वन का क्या लगा दीजिए यहाँ पे वर्ग, प्लस यहाँ चार तीन कितना हो जाएगा सात, क्योंकि दोनों माइनस में है तो माइनस सात का क्या हो जाएगा वर्ग। अब चलिए इसका हम वर्ग कर लेते हैं, तो वर्ग करेंगे कितना आ जाएगा दोस्तों, एक माइनस एक का वर्ग एक ही आएगा और सात का वर्ग सात सते उनचास आ जाएगा, समझ में आ रहा है। और उनचास और एक जोड़ेंगे तो रूट में कितना आ जाएगा पचास, ये रूट में पचास क्या निकलेगा, मात्रक निकलेगा। ठीक है दोस्तों, रूट में पचास क्या निकल गया आपका मात्रक, किसका मात्रक, सी डी के बीच की दूरी निकला है। अब आपको निकालना है किसका, डी ए के बीच की दूरी। तो चलिए निकाल लेते हैं दोस्तों डी ए के बीच की दूरी। ठीक है, तो डी ए के बीच की दूरी निकालने के लिए क्या करेंगे, डी हमारा हो जाएगा प्रथम बिंदु यानी वन वन हो जाएगा, एक्स वन वाई वन, और क्या हो जाएगा ए जो हो जाएगा दूसरा बिंदु यानी टू हो जाएगा, एक्स टू और वाई टू हो जाएगा। ठीक है, तो करेंगे क्या, X two minus X one का होल स्क्वायर, तो एक्स टू जो है यहाँ पे माइनस थ्री और माइनस पहले से होता है यहाँ पे फार्मूले में माइनस लिखेंगे, अब लगाएंगे एक्स वन, तो एक्स वन पहले से माइनस में तो यहाँ प्लस हो जाएगा इसका क्या होल स्क्वायर। ठीक है दोस्तों, अब क्या करेंगे वाई टू, वाई टू का मान कितना है माइनस, हाँ सॉरी सो फाइव और माइनस और वाई वन हो जाएगा यहाँ पे माइनस पहले से तो प्लस फोर का होल स्क्वायर। क्लियर हो गया। अब क्या करेंगे ध्यान दीजिए, अब करना ज़्यादा कुछ नहीं है, यहाँ माइनस थ्री में से वन घटाएंगे बचेगा माइनस टू, तो माइनस टू का क्या कर देना है आपको वर्ग कर देना है, प्लस यहाँ पाँच चार क्या कर देना है दोस्तों नौ कर देना है। ठीक है, और नौ का भी कर देना है आपको क्या वर्ग। अब ध्यान दीजिए, चलिए माइनस दो का वर्ग चार प्लस नौ नौ कितना हो जाएगा इक्यासी, समझ में आ रहा है, और इक्यासी चार जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा यहाँ पे पचासी मात्रक। सभी का दूरियां निकला, लेकिन सभी की दूरियां क्या हो गई अलग अलग हो गई। ठीक है दोस्तों, जब सभी की दूरियां अलग हो गई ना ए बी ना बी सी के बराबर है, बी सी ना सी डी के बराबर है, और ना सी डी डी ए के बराबर है, यानी इसमें कोई भी दूरी किसी के बराबर नहीं निकल रहा है। ठीक है, तो अतः हम यह कह सकते हैं यह किसी भी प्रकार का चतुर्भुज नहीं बनेगा। ठीक है दोस्तों, इसमें जो होगा किसी भी प्रकार का चतुर्भुज नहीं बनेगा। दोस्तों ध्यान दीजिए, अगर चारों भुजाएं बराबर निकली तो मेरा क्या बन गया, वर्ग बन गया। ठीक है, लेकिन जब चारों भुजाएं बराबर, यहाँ चारों भुजाएं बराबर नहीं निकल रही तो वर्ग कैसा यार, वर्ग तो बनेगा ही नहीं। ठीक है, आ, कहने का मतलब ये चतुर्भुज बनेगा ही नहीं। किस प्रकार का बनेगा, चारों पता ही नहीं है, बराबर ही नहीं है चारों, तो हम किस प्रकार का बनाएं बताइए। अगर हमें चारों अगर बराबर मिल जाता तो हम कह देते ये क्या है, वर्ग है। अगर दो बराबर और दो, दो दो बराबर निकलते आपस में तो हम कह देते आयत है या समांतर चतुर्भुज है। आयत और समांतर चतुर्भुज तभी कंफर्म हो जाएगा जब हो पाएगा जब हम उसका क्या निकालेंगे, विकर्ण निकालेंगे। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ हमें विकर्ण नहीं निकालना है क्योंकि पहले से पता चल जा रहा है दोस्तों कि चारों भुजाएं इसकी बराबर है ही नहीं। जब चारों भुजाएं इसकी बराबर है ही नहीं तो ये क्या होगा, किसी भी प्रकार का चतुर्भुज नहीं बनेगा। लिखना चाहें तो लिख दीजिए, अतः यह किसी भी प्रकार का चतुर्भुज नहीं बनेगा। ठीक है दोस्तों, चतुर्भुज नहीं बनेगा, नहीं है या बनेगा। ठीक है, समझ आ गया दोस्तों। तो चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलता हूं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का थर्ड। अब देखिए दोस्तों ट्वेल्व का थर्ड, ट्वेल्व के थर्ड में क्या दिया है उस पर मैं फोकस करता हूं। तो करना क्या है, सबसे पहले इसके बिंदुओं को हम मैं लिख लेता हूं। ठीक है, यहां पे लिखिए आप हल, हल लिखने के बाद इसका बिंदु क्या क्या दिया गया है उसको आप लिख लीजिए। तो इसका बिंदु क्या क्या दिया गया है ध्यान दीजिए दोस्तों, बारहवें का तीसरा का दिया है चार कामा पाँच, तो यहां पर लिख दीजिए चार कामा पाँच। फिर दिया है सात कामा छः, तो सात कामा यहां पे लिख दीजिए छः। उसके बाद लिख दीजिए दोस्तों चार कामा तीन, उसके बाद लिख दीजिए दोस्तों यहाँ पे एक कामा दो। ठीक है, अब इसके अलग अलग बिंदु मान लीजिए, जैसे ये आपका क्या हो जाएगा, ये ए हो जाएगा, ये बी हो जाएगा, ये सी और ये क्या हो जाएगा डी। ठीक है, कंफर्म हो गया। अब करना क्या है ध्यान दीजिए, ए बी सी डी हमें मिल गया। अब इनके बीच की हम क्या निकाल लेते हैं, दूरी, क्योंकि बताना है किस प्रकार का चतुर्भुज है। तो जब तक चारों दूरियों हम नहीं निकालेंगे, चारों बिंदुओं के बीच की दूरी, तब तक तो कंफर्म हो ही नहीं पाएगा ना कि किस प्रकार का चतुर्भुज है। तो करिए क्या, सबसे पहले आप निकाल लीजिए किसके बीच की दूरी, ए बी के बीच की दूरी। तो यहां लिखिए ए बी के बीच की दूरी। तो ए बी के बीच की दूरी निकालने के लिए फार्मूला सेम वही रहेगा दोस्तों, एक्स टू। तो ए बी ए हमने लिया पहला बिंदु तो एक्स वन वाई वन हो जाएगा, बी को लिया दूसरा बिंदु तो क्या हो जाएगा, एक्स टू वाई टू हो जाएगा। ठीक है, अब क्या करेंगे, आपका फार्मूला होता है X two minus X one का होल स्क्वायर। तो एक्स टू जो है वो हो जाएगा सेवन माइनस एक्स वन कितना है फोर, तो किसका हो जाएगा आपका whole square plus Y two, Y two का मान कितना है सिक्स माइनस वाई वन का कितना है फाइव का होल स्क्वायर। ये आपका फार्मूला। अब इसी फार्मूले को अब क्या करना है, इस फार्मूले में हमने रख दिया, सात में से चार घटाएंगे तो बचेगा कितना, ध्यान दीजिए दोस्तों, यहां से घटाएंगे सात में से चार तो बचेगा तीन, तो तीन का क्या कर देना है आपका, आपको वर्ग कर देना है प्लस छह में से पांच घटाएंगे तो बचेगा एक का वर्ग। अब ध्यान दीजिए दोस्तों, यदि मैं तीन का वर्ग करूंगा तो आएगा नौ प्लस एक का वर्ग करूंगा तो एक एक का एक, और नौ एक अगर जोड़ूंगा तो कितना आ जाएगा दस। ये ए बी का जो दूरी निकलेगी कितना निकलेगी दोस्तों, दस मात्रक निकल जाएगा। ठीक है, अब चलिए मैं निकाल लेता हूं किसके, बीसी के बीच की दूरी। तो बीसी को जब निकालेंगे तो अब बी क्या हो जा रहा है, पहला बिंदु हो जा रहा है, तो बी को हम एक्स वन और वाई वन मान लेंगे, सी दूसरा हो जा रहा है तो एक्स टू क्या मान लेंगे, वाई टू मान लेंगे। ठीक है, अब चलिए क्या होता है एक्स टू, तो एक्स टू कितना हो जाएगा फोर माइनस एक्स वन, तो एक्स वन कितना हो जा रहा है सेवन, किसका क्या whole square plus Y two, Y two कितना हो जा रहा है three minus Y one, Y one का मान हो जाएगा सिक्स का होल स्क्वायर। ठीक है दोस्तों, चलिए अब क्या करना होगा, यहां चार में से माइनस सात घटाएंगे तो बचेगा कितना माइनस तीन का होल स्क्वायर, स्क्वायर लगा दीजिए। अब यहाँ तीन में से माइनस छः घटाएंगे तो बचेगा माइनस तीन, इसका क्या कर देंगे होल स्क्वायर, ठीक है। अब क्या करना है, ध्यान दीजिए, अब आपको करना है माइनस तीन का वर्ग करेंगे आ जाएगा नौ, और यहाँ माइनस तीन का वर्ग करेंगे इसका भी आ जाएगा नौ, वर्ग में माइनस हट जाता है। अब देखिए नौ नौ जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा अठारह, रूट में अठारह क्या मात्रक निकलेगा, ठीक है दोस्तों। चलिए अभी दो दूरियां हमें मिली हैं। अब चलिए हम तीसरे दूरी की तरफ चलते हैं। तीसरा दूरी आपका क्या निकलेगा, सी डी। तो यहाँ निकाल लेते हैं सी डी के बीच की दूरी। तो सी डी निकालने के लिए क्या करना होगा, ध्यान दीजिए दोस्तों, सी सी हो जाएगा पहला बिंदु और डी हो जाएगा दूसरा, ठीक है। चलिए अब मैं यहाँ से पहले दूसरे को लेकर हल करता हूँ। तो क्या होगा, एक्स टू, तो एक्स टू कितना है दोस्तों यहाँ पे वन, तो वन रखेंगे, फिर माइनस एक्स वन, तो एक्स वन कितना है फोर दिख रहा है, तो यहाँ पे माइनस कितना हो जाएगा फोर का whole square plus y two, y two कितना है two minus y one, three का होल स्क्वायर, ठीक है। अब क्या करना है, यहां माइनस चार में से एक घटेगा तो बचेगा कितना माइनस तीन का होल स्क्वायर प्लस यहां पे देखिए दो माइनस तीन है तो यहां घटेगा कितना बचेगा माइनस एक का होल स्क्वायर। अब क्या करेंगे, ध्यान दीजिए, अब करना है माइनस तीन का आपको वर्ग करना है, तो माइनस तीन का वर्ग करेंगे आ जाएगा नौ, और माइनस एक का वर्ग करेंगे तो आएगा एक, और नौ एक कितना हो जाएगा दस, यानी रूट में कितना निकलेगा दस मात्रक, ठीक है दोस्तों। चलिए अब हम निकाल लेते हैं डी ए के बीच की दूरी, ठीक है। तो डी ए निकालने के लिए क्या करना होगा, डी अब हमारा हो जाएगा प्रथम बिंदु और ए जो हो जाएगा वो द्वितीय बिंदु, ठीक है। तो करना क्या है, द्वितीय बिंदु क्या है ए, तो एक्स टू, एक्स टू का मान कितना हो जाएगा फोर माइनस एक्स वन, तो एक्स वन का मान हो जाएगा वन, तो यहाँ पे कर देंगे इसका whole square plus y two, y two का मान हो जाएगा फाइव माइनस वाई वन का मान हो जाएगा टू का होल स्क्वायर। समझ में आ रहा है ना दोस्तों। अब क्या करेंगे, ध्यान दीजिए, चार में से एक घटाएंगे तो बचेगा तीन, तीन का हम क्या कर देंगे वर्ग, प्लस पाँच में से दो घटाएंगे, ध्यान दीजिए दोस्तों यहाँ पाँच में से हम क्या घटा रहे हैं दो, तो बचेगा तीन, तीन का हम कर देंगे होल स्क्वायर बराबर। अब ध्यान दीजिए दोस्तों, तीन का वर्ग नौ प्लस तीन का वर्ग नौ, और नौ नौ कितना हो जाएगा रूट में अट्ठारह मात्रक। समझ में आ रहा है। अब ध्यान दीजिए, अब क्या करना है, यहाँ पे देखिए ए बी जो निकला है सी डी के बराबर निकला और बी सी जो निकला है डी ए के बराबर निकला। तो हम बता सकते हैं कि देखिए या तो आयत में बराबर होता है, आमने सामने भुजाएं आयत में बराबर होती हैं, या तो समांतर चतुर्भुज में बराबर होती हैं, ठीक है दोस्तों। तो दोनों में बराबर होती हैं। अब हमारा कंफर्म करना, कैसे कंफर्म करें हम कि ये आयत है या समांतर चतुर्भुज है, तो अब इसको कंफर्म करने के लिए क्या करना होगा, आपको निकाल लेना होगा क्या, विकर्ण। तो विकर्ण हमेशा कैसे निकलता है, ध्यान दीजिए, अगर ये आयत है यहाँ ए होगा, यहाँ पे क्या होगा, बी होगा, यहाँ पे सी होगा, डी। तो ऐसे तिरछे तिरछे पे निकलता है विकर्ण। तो तिरछे का मतलब पहले ए सी को ले लेंगे, अब बी डी को लेंगे। यदि ये दोनों बराबर आ जा रहे हैं तो आयत हो जाएगा, विकर्ण बराबर आ जाएगा तो आयत होगा, विकर्ण बराबर नहीं आएगा तो क्या हो जाएगा, समांतर चतुर्भुज होगा। ठीक है दोस्तों, चलिए देख लेते हैं कैसे। अब हम निकालेंगे ए सी के बीच की दूरी। तो यहाँ लिखिए ए सी के बीच की दूरी। तो ए सी को जब लेंगे तो ए आपका हो जाएगा प्रथम बिंदु और सी जो हो जाएगा वह द्वितीय बिंदु हो जाएगा। ठीक है, तो सी को हम क्या माने हैं, टू, एक्स टू के द्वितीय बिंदु है, तो क्या होगा एक्स टू, तो एक्स टू का मान फोर माइनस एक्स वन, तो एक्स वन कितना हो जाएगा माइनस फोर, समझ आ रहा ना। और इसका कर देंगे हम वर्ग प्लस, अब ध्यान दीजिए वाई टू, तो वाई टू कितना हो जाएगा थ्री, क्योंकि हमने इसको द्वितीय बिंदु माना है, थ्री माइनस क्या होता है वाई वन, तो वाई वन का मान कितना है फाइव का हो जाएगा वर्ग। यहां पे हम निकाल रहे हैं विकर्ण, याद रखिएगा यहां पे क्या निकाल रहा हूं मैं, विकर्ण निकाल रहा हूं। अब ध्यान दीजिए, अब क्या करना है, चार में से चार जाएगा जीरो आ जाएगा, जीरो का वर्ग जीरो ही होगा, प्लस यहाँ तीन में से माइनस पाँच घटाएंगे तो बचेगा माइनस दो, तो माइनस दो का हम क्या कर देंगे अब वर्ग। जब वर्ग करेंगे इसका तब क्या होगा, माइनस दो का वर्ग कितना हो जाएगा दोस्तों चार, और चार का जब वर्गमूल निकालेंगे तो कितना बचता है, सिर्फ दो बचेगा। ठीक है, ये इतना क्या निकल गया दोस्तों, विकर्ण निकल गया। चलिए मात्रा लिखना चाहे लिखिए ना, मत लिखिए। तो ये दो निकल गया, क्या निकला, एसी विकर्ण निकल गया। अब हम निकाल लेंगे क्या, बीडी विकर्ण। तो बीडी निकालने के लिए क्या करना होगा, अब हम बी को प्रथम बिंदु लेंगे और डी को द्वितीय बिंदु। तो ये क्या हो जाएगा एक्स वन वाई वन, और ये क्या हो जाएगा एक्स टू वाई टू। तो एक्स टू क्या होगा वन, तो वन रखिए माइनस वाई वन, <clears throat> यहां पर रखिए देखिए वन, अब क्या रखेंगे दोस्तों यहाँ पे सेवन, वाई वन है ना एक्स वन, और प्लस अब टू, चलिए टू रख दीजिए, माइनस वाई वन कितना हो जाएगा सिक्स, तो यहाँ सिक्स रख दीजिए। ठीक है दोस्तों, अब क्या करेंगे, माइनस सेवन में से वन घटाएंगे तो बचेगा सिक्स, माइनस सिक्स बचेगा, तो माइनस सिक्स का क्या कर देंगे वर्ग, प्लस यहाँ छह में से देखिए दो घटाएंगे तो बचेगा माइनस चार, तो माइनस चार का क्या कर देंगे वर्ग। अब ध्यान दीजिए करना क्या है, छह का वर्ग कितना हो जाएगा छत्तीस, और प्लस चार का वर्ग हो जाएगा सोलह, और छत्तीस सोलह जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा रूट में बावन। और जो ये बावन आया है आपका ये विकर्ण, देखिए विकर्ण बराबर नहीं है, कहने का मतलब है जब विकर्ण ए सी बराबर बी डी आपस में बराबर नहीं है तो ये आयत बन ही नहीं सकता। हमारे कहने का मतलब है कि जब आमने सामने की भुजाएं बराबर होती हैं तो आयत होता है। तो इसमें देखिए आमने सामने की बराबर निकले, दो, दो बराबर निकले, दो दो जोड़े, देखिए तो करणी के अंदर दस, करणी के अंदर दस, करणी के अंदर अठारह, करणी के अंदर अठारह, यानी आमने सामने किसमें बराबर आ रहा है। तो जब आमने सामने भुजाएं बराबर आती हैं तो क्या हो सकता है, आयत भी हो सकता है और समांतर चतुर्भुज भी हो सकता है। ठीक है, तो जब ये दोनों हो सकता है तो हम करेंगे क्या, आगे ध्यान दीजिए।
अब हम कंफर्म नहीं कर सकते कि ये आयत ही होगा या समांतर चतुर्भुज होगा, तो ये कंफर्म करने के लिए हमने निकाल लिया क्या, विकर्ण। तो विकर्ण यदि इन दोनों का बराबर आता तो ये क्या हो जाता, आयत हो जाता, लेकिन इन दोनों का विकर्ण बराबर आया ही नहीं तो हम कह सकते हैं कि आयत नहीं, ये क्या हो जाएगा, समांतर चतुर्भुज हो जाएगा। क्यों हो जाएगा, क्योंकि इसके विकर्ण बराबर नहीं है। तो अतः लिख दीजिए क्या, अतः यह एक क्या बनेगा, समांतर चतुर्भुज है। ठीक है दोस्तों, अतः यह एक, एक लिख दीजिएगा यहाँ पे, एक समांतर चतुर्भुज है। ठीक है दोस्तों, समझ में आ गया। तो यही आपको प्रूव करना, तो यही आपका सीधा सीधा आंसर हो जाएगा। ठीक है, आंसर कर दीजिएगा इसी को। समझ में आया दोस्तों। तो चलिए अब मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलता हूं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन। अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टीन, क्वेश्चन नंबर थर्टीन में क्या बोला है, मैं इसको पढ़ता हूं। ठीक है, देखता हूं इसमें क्या बोला है। इसमें बोला है उस त्रिभुज का परिमाप ज्ञात कीजिए जिसके शीर्ष जीरो कामा चार, चार कामा जीरो और दो कामा माइनस दो एक समकोण त्रिभुज के शीर्ष हैं। तो देखिए दोस्तों, इसमें आपको परिमाप निकालना है। क्या करना है, तेरह नंबर का हमें निकालना है परिमाप। तो परिमाप निकालने के लिए क्या करना होगा, पहले सभी की दूरियां निकाल लीजिए। एक त्रिभुज, समकोण त्रिभुज का शीर्ष है, शीर्ष लिख लीजिए। शीर्ष लिखने के बाद क्या करेंगे हम, इसका परिमाप निकालेंगे। परिमाप मतलब जो दूरियां निकलेगा उसको हम जोड़ देंगे। ठीक है दोस्तों, तो करिए क्या, सबसे पहले आप एक समकोण त्रिभुज बनाइए। तो समकोण त्रिभुज होता है कुछ इस प्रकार से होता है। चलिए हमने यहाँ मान लीजिए समकोण त्रिभुज बना दिया। अब इसके बिंदुओं को आपको लिख देना है। जैसे ये क्या हो जाएगा ए, ये हो जाएगा आपका बी, ये हो जाएगा सी। अब इसके बिंदु क्या है, पहला जो दिया है वो जीरो कामा चार, दूसरा क्या हो जाएगा चार कामा जीरो, और तीसरा जो दिया है वह दिया है दो कामा माइनस दो। ये आपके क्या दिए गए हैं, बिंदु दिए गए हैं। ठीक है दोस्तों, अब इन्हीं बिंदुओं के बीच की दूरी निकाल लेते हैं। जब जो दूरी आ जाएगी अब क्या करेंगे, उसको हम जोड़ देंगे तो हमें परिमाप निकल जाएगा, क्योंकि अब इसमें हमसे क्या पूछा है, परिमाप ही पूछा है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए परिमाप निकालने के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले अभी ए बी के बीच की दूरी निकालेंगे। तो ए बी को निकालने के लिए क्या करेंगे, ध्यान दीजिए, ए बी को निकालेंगे तो ए प्रथम बिंदु हो जा रहा है यानी एक्स वन वाई वन हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा एक्स टू वाई टू हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए ध्यान दीजिए। अब क्या करेंगे, तो लिखेंगे एक्स टू, तो एक्स टू कितना हो जाएगा फोर माइनस एक्स वन, तो एक्स वन कितना हो जाएगा जीरो, इसका क्या करेंगे हम होल स्क्वायर, ठीक है, plus Y two, Y two कितना है zero minus Y one, Y one कितना हो जाएगा फोर का होल स्क्वायर। ठीक है, अब क्या करेंगे, ध्यान दीजिए, अब करना कुछ नहीं है, चार का वर्ग हो जाएगा, चार में जीरो घटाएंगे तो चार ही आएगा, चार का यहाँ लिख दीजिए वर्ग और प्लस माइनस चार है, जीरो, जीरो में से माइनस चार घटाएंगे तो बचेगा माइनस चार ही, तो यहाँ लिख दीजिए माइनस चार का वर्ग, ठीक है। अब निकालेंगे ए बी, तो ए बी बराबर जो आएगा, ध्यान दीजिए, चार का वर्ग जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा सोलह, प्लस यहाँ भी चार का वर्ग जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा सोलह, और सोलह सोलह जो हो जाएगा क्या हो जाएगा बत्तीस। तो ये जो निकलेगा दूरी वो कितना निकलेगा बत्तीस मात्रक निकलेगा, क्या ए बी के बीच की दूरी निकलेगी। अभी हमें निकालना है क्या बी सी, तो चलिए यहाँ से मैं निकाल लेता हूँ अब क्या बी सी के बीच की दूरी। तो बी सी निकालेंगे तो जो बी हो जाएगा एक्स वन वाई वन और सी जो हो जाएगा एक्स टू वाई टू हो जाएगा, ठीक है। अब सी, सी को कितना रखेंगे टू माइनस वन, कितना हो जाएगा यहाँ पे पहला बिंदु एक्स वन फोर हो जाएगा plus y two, y two कितना होगा minus two minus y one, y one का मान जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब क्या करेंगे ध्यान दीजिए, यहां से निकालना होगा आपको बी सी, तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों माइनस फोर में से टू घटाएंगे बचेगा माइनस टू, तो माइनस टू का यहाँ पे हो जाएगा आपका वर्ग प्लस दो में से जीरो घटाएंगे तो यहाँ भी बचेगा माइनस दो ही, तो यहाँ पे लिख दीजिए माइनस दो का वर्ग, ठीक है। और ध्यान दीजिएगा माइनस दो का वर्ग करेंगे आ जाएगा चार प्लस माइनस दो का वर्ग करेंगे आ जाएगा चार, और चार चार कितना हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे आठ हो जाएगा, तो रूट में लिख दीजिएगा आठ क्या मात्रक, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं, हमने निकाला बीसी, अब निकालेंगे क्या सी ए। तो सी ए निकालने के लिए सी जो होगा प्रथम बिंदु और ए जो होगा वो क्या हो जाएगा द्वितीय बिंदु, ठीक है दोस्तों। तो चलिए अब इसको हम कर लेते हैं, इनके बीचों की दूरी निकाल लेते हैं, इनके बीचों की। तो इनके बीचों की दूरी निकालने के लिए क्या करेंगे एक्स टू, तो एक्स टू कितना हो रहा है जीरो, तो यहां लिखेंगे जीरो माइनस एक्स वन, तो एक्स वन का मान कितना हो जाएगा टू का whole square plus y two, y two का मान कितना फोर माइनस वाई, यहाँ पे कितना हो जा रहा है दोस्तों वाई वन, तो वाई वन का मान कितना निकलेगा प्लस टू, माइनस में पहले से तो क्या हो जाएगा प्लस टू, समझ में आ रहा है। और रूट में क्या करेंगे आप माइनस दो का यहाँ जीरो में से माइनस दो घटाएंगे तो बचेगा माइनस दो, तो माइनस दो का लिख देना आपको वर्ग प्लस चार दो छः, तो छः का लिख देना आपको वर्ग बराबर। अब क्या करेंगे दो का वर्ग करेंगे चार और छः का वर्ग करेंगे छत्तीस, तो चार प्लस कितना आ जाएगा छत्तीस, और चार और छत्तीस जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा चालीस, क्या मात्रक, इतना हमें निकल गया क्या दोस्तों मात्रक। अब क्या करना होगा हमें निकाल लेना होगा यहां से क्या परिमाप। चलिए दोस्तों परिमाप का मतलब होता है जोड़, जो इनकी भुजाएं निकल, हमें यहाँ पे जो भुजाओं के बीच की दूरी निकली है इन्हीं को जोड़ देना है। तो यहाँ लिखिए परिमाप, परिमाप का मतलब होगा जोड़, तो इसको जोड़ देना होगा। तो जो ए बी के बीच क्या होगा परिमाप में लिखेंगे ए बी plus B C plus क्या सी ए, सभी के दूरियों को हमें क्या करना होगा, जोड़ देना होगा। तो जो ए बी निकला है वह रूट में निकला है कितना, 32 प्लस बी सी जो निकला है वह निकला है रूट में कितना, 8 प्लस और सी ए जो निकला है रूट में कितना निकला है, 40। सभी को जोड़ देना है। अब ध्यान दीजिए, अगर मैं 32 का गुणनखंड करूं रूट के अंदर तो कितना आएगा दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, अगर मैं 32 का गुणनखंड करूं तो कितना आएगा, दो गुणते दो गुणते दो, दो दूनी चार दूनी आठ, दूनी सोलह और दूना बत्तीस, ठीक है। और यही मैं काम 8 के साथ भी करूं, रूट के 8 के साथ, तो यहाँ होगा दो गुणते दो गुणते दो, और 40 के साथ करूं तो आठ पंचे चालीस। कहने का मतलब है मैं इसको भी लिख सकता हूं दो गुणते दो गुणते दो गुणते पाँच, ठीक है दोस्तों, दो दूनी चार दूनी आठ और पंचे चालीस। अब रूट के अंदर जो मिलता है वो बाहर हो जाता है, दो दो मिल रहा है, दो दो मिल रहा है, तो दो दो बाहर निकलेगा, दो दूनी कितना हो जाएगा चार, और रूट में बचेगा कितना दोस्तों, देखिए दो दूनी चार, दो दूनी चार, यानी चार मिल रहा है तो चार बाहर निकलेगा और बचेगा रूट में कितना, दो प्लस, यहाँ देखिए दो दो मिल रहा है तो दो को बाहर निकाल लीजिए, बचेगा सिर्फ रूट में दो प्लस, यहाँ देखिए दो दो मिला, दो को बाहर निकाल लीजिए, रूट में बचेगा पाँच दूनी दस, ठीक है। अब ध्यान दीजिए, चार रूट में दो और दो रूट यहाँ पर दस और दो रूट में कितना बचा दस। यहाँ से हमें देखिए क्या कॉमन दिख रहा है, अगर देखिए चार रूट में दो, चार दो रूट में दो, तो देख एक ही कैटेगरी के हैं तो इसको जोड़ लीजिए, चार दो कितना हो जाएगा छः रूट में दो, ठीक है, और प्लस यहाँ बचेगा दो रूट में टेन। अब क्या करना होगा, अब आपको करना क्या है, इसमें देखिए दो कॉमन दिख रहा है तो दो को कॉमन कर लीजिए, दो को जब कॉमन करेंगे दो तिहाई छः बचेगा तीन और रूट में दो प्लस दो एक का दो, एक एक लिखा नहीं जाता रूट के पहले, ठीक है, और रूट में कितना हो जाएगा टेन। तो इतना मात्रक क्या हो जाएगा दोस्तों, ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसी को आपको क्या कर देना होगा, आंसर कर देना होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का यही आपका आंसर हो जाएगा। समझ में आया दोस्तों? तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए, ठीक है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों बने रहिए मेरे साथ, मैं आपसे मिलता हूं अब अगले वीडियो में शेष बचे हुए सवालों के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।